Morning TV में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ एक खास शख्सियत मौजूद हैं। देश भर के किसानों को एक मंच पर लाने का श्रेय अगर किसी को जाता है, वो हमारे साथ मौजूद हैं शिवकुमार शर्मा यानी कक्का जी। पूरे देश के किसानों के लिए लड़ाइयाँ लड़ी हैं, कई आंदोलन किए हैं, उनके अधिकारों की बात की है और आज की वर्तमान परिस्थिति में क्या स्थिति है किसानों की, चुनावों में कैसा किसान का मुद्दा रखा गया और कैसा रखा जाना चाहिए था, इन सब मुद्दों पर बात करेंगे। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
नमस्कार।
जिस तरह से अभी हमने विधानसभा चुनाव देखे, तीन चार राज्यों के चुनाव में किसान का मुद्दा प्रमुख था, चाहे मध्य प्रदेश हो, राजस्थान हो, छत्तीसगढ़ हो। इस लोकसभा चुनाव में ऐसा कोई मुद्दा नजर नहीं आया जो किसानों की बात करे। किसी भी पार्टी ने इस ओर ध्यान नहीं दिया। क्या लगता है आपको?
देखिए, देश की लगभग सभी दल किसानों के मामले में भावना शून्य है। एक भी दल ने अपने घोषणा पत्र में किसानों को उसकी फ़सल की लागत का लाभकारी मूल्य देने की बात नहीं कही। इसके पहले भाजपा ने कहा था अपने घोषणा पत्र में वादा नंबर पाँच में कि हम सत्ता में जब आएँगे 2014 में कहा था तो हम किसानों को उसकी फ़सल की लागत का डेढ़ गुना लाभकारी मूल्य देंगे। और उसके बाद जब उन्होंने नहीं दिया तो हम सुप्रीम कोर्ट गए। सुप्रीम कोर्ट ने, केंद्र सरकार ने एफिडेविट दिया है कि हम किसानों को उसकी फ़सल की लागत का लाभकारी मूल्य नहीं दे सकते। सभी दलों ने अपने घोषणा पत्र में किसानों को उसकी लागत का लाभकारी मूल्य देने की बात नहीं कही। भिखारी समझ लिया है किसान को कुल मिलाकर इस देश के सत्ता में बैठने वाले लोगों को। हम छः हज़ार रुपये महीना देंगे, हम इतने हज़ार रुपये महीना देंगे, हम पेंशन देंगे, भीख देने का काम हम किसान को करेंगे। मगर ये बात कोई नहीं कह रहा किसान कर्जदार ना हो। ऐसी नीति बनाई जाए कि किसान कर्जदार ना हो। या तो आप उसकी लागत कम कर दें, जीएसटी से मुक्त कर दें, डीजल को सब्सिडी रेट पर दें, खाद बीज को जीएसटी फ्री कर दें। अगर ये भी आप नहीं कर सकते हैं तो उसको उसकी लागत का लाभकारी मूल्य दे दें। अगर आप उसको लागत की मूल्य नहीं देंगे तो वो फिर से कर्जदार होगा। तो आपकी ऋण मुक्ति का काम, जो भीख देने का काम, ये बेईमानी है। आप किसान को उसी हालात में रखना चाहते हैं कि किसान हमेशा कटोरा लेके आपके सामने खड़ा रहे और कर्जदार होता रहे। मैं सौ रुपये लगाता हूँ खेती पर और अगर मुझे चालीस मिल रहे हैं तो साठ रुपए का घाटा मुझे प्रति छः महीने में हो रहा है तो होगा।
उससे किसान कर्जदार होगा। तैतालीस प्रतिशत आत्महत्याओं में वृद्धि हुई है मोदी जी के कार्यकाल में, पिछले पाँच वर्षों में। ये बड़ा शर्मनाक विषय है। बीस साल में चार लाख किसानों ने आत्महत्या की है। चार लाख की आबादी की दुनिया में बहुत सारे देश हैं। हमारे यहाँ तो ऐसे पचास देशों की आबादी मिला दी जाए तो उतना किसान सुसाइड कर चुका है। तो अन्नदाता की कोई सुनने वाला नहीं है। और अन्नदाता लोकसभा चुनाव में सभी पार्टियों के घोषणा पत्र से गायब रहा है। ये बहुत शर्म का विषय है। थोड़ा बहुत जो काम किया वो कांग्रेस ने ये कि भाई ठीक है, हम दो लाख तक का कर्जा माफ़ करेंगे, हम उसके लिए उनको धन्यवाद देते हैं। अब इस पर शिवराज सिंह जी चौहान ने कहा इलेक्शन के समय पे कि कांग्रेस ने झूठ बोला, तो मुझे लगता नहीं कि मुख्यमंत्री इतने साल वो रहे, उनको इतना ज्ञान नहीं है कि पचपन लाख किसानों का डॉक्यूमेंटेशन में कम से कम छह माह लगेगा। ये मुख्यमंत्री में समझ होनी चाहिए, भूतपूर्व मुख्यमंत्री हैं वो। पचपन लाख किसानों का डॉक्यूमेंटेशन, पचपन लाख की एप्लीकेशन, नीला फॉर्म, हरा फॉर्म, लाल फॉर्म, तीन फॉर्म भरवाना है, दो फोटो लेना है, खसरा किसबंदी की नकल लेना है, पचपन लाख का डॉक्यूमेंटेशन बहुत बड़ा काम। फिर भी मुख्यमंत्री जी ने सत्ता में बैठते ही साथ अगर किसी दो घंटे के भीतर पहली फाइल पर औपचारिक हस्ताक्षर किए कि हम दो लाख तक का कर्जा माफ करेंगे, ये सरकार पहली सरकार और पहला मुख्यमंत्री है जिसने साइन किया, हम उनको धन्यवाद देते। अब साइन तो कर दिए फाइल पर, वो तो विड्रा हो नहीं सकते। अब उसका जो प्रोसेस है उसमें समय लगेगा। तो जो सामने वाली पार्टियाँ हैं वो प्रोसेस पर हल्ला मचा रही हैं। जो लोग पंद्रह साल तक ये कहते रहे, शिवराज सिंह जी चौहान ने कई बार मुझसे कहा है कि कक्का जी हम कर्जा तो माफ नहीं करेंगे, तो जिन्होंने खुलेआम कहा कि हम कर्जा माफ नहीं करेंगे, वो कांग्रेस की कर्जा माफी पर कोई सवाल खड़ा करें ये उचित नहीं है, ये बेईमानी है। उनको कोई नैतिक अधिकार नहीं है कि कांग्रेस की कर्जा माफी पर शिवराज सिंह जी चौहान किसी प्रकार का सवाल खड़ा करें। तो अब ये कर्जा माफी का समय आचार संहिता लग गई और सात तारीख को आयोग ने परमिशन दी। मुख्यमंत्री जी को फोन आया कि परमिशन मिल गई है, इलेक्शन के बाद में हम इस प्रोसेस को फिर से चालू करेंगे। हमें आशा है, हम आशान्वित हैं कि कांग्रेस पार्टी ने जो वचन दिया है दो लाख तक का कर्जा माफी का, वो पूरा करेगी। पूरा नहीं करेगी तो उसके लिए हमारे पास रास्ते हैं, जिन आंदोलन हमेशा करते आए हैं फिर करेंगे।
आप लगातार आप लगातार आंदोलन करते रहे। इस पूरे चुनाव में एक बात देखी गई जो आपने भी मेंशन की है कि शिवराज सिंह चौहान और पूरी विपक्ष जो है बीजेपी इस बात पर अड़ी रही कि 10 दिन का समय दिया गया था राहुल गांधी के द्वारा और उन्होंने कर्जा माफ नहीं किया। इसका आपने जवाब दिया। क्या कर्जा माफी के अलावा और कौन से ऐसे कदम हैं जो किसानों के लिए उठाए जाने चाहिए आपके दृष्टिकोण से, सरकारों को?
देखिए, ये आप जान लीजिए, बहुत काम की बात बता रहा हूँ मैं आपको। हो सकता है कि मेरी सोच में कमी हो। भारतवर्ष के इतिहास में 180 किसान संगठनों को हमने एक करके भोपाल बुलाया। चार दिन तक भोपाल में रखा। 180 संगठनों के कुशल महारथी अनुभव किसान नेताओं से हमने चर्चा की कि हमारी 80 पचासी मांगे नहीं होंगी अब। हमारी केवल मेजर चार मांगे क्या हो सकती हैं, जिसमें पूरे भारत का किसान समृद्ध हो जाए। तो उस चार दिन के चिंतन, मंथन और भारतवर्ष के पूरे नेताओं के राय मशवरे के बाद केवल चार मांगे निकल के आई। वो चार मांगे अगर सरकार हमने उसको घोषणा पत्र में कहा था डालने के लिए, वो चार मांगे हमारी है। पहली मांग कि किसान को उसकी फ़सल की लागत का लाभकारी मूल्य सी टू प्लस फिफ्टी यानी स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट को लागू करें। ये हमारी पहली मांग। अगर ये आप लागू कर देते हैं तो तीन मांगे हमको उनकी बहुत ज़्यादा आवश्यकता नहीं है। एक मांग में ही हमारा काम हो जाएगा। मगर चूँकि 2007 में इस मांग को पूरा करना था, कांग्रेस पार्टी को करना था, उन्होंने नहीं किया लागू 2007 में। उसके कारण ये 19 चल रहा है, इस देश का किसान कर्जदार हो गया, तैतालीस परसेंट आत्महत्याएँ बढ़ गई। कर्ज माफ़ी अभिशाप है, हम कभी नहीं कहेंगे कर्जा माफ़ी किया जाए। ये कर्जा माफ़ी न विकल्प है, ये किसान की बहुत बड़ी बेइज्जती है कर्जा माफ़ी। तो टैक्स पेयर का पैसा है ये, इसको इस प्रकार से बर्बाद नहीं करना चाहिए। मगर चूँकि तुमने हमको लागत मूल्य नहीं दिया है, उसके कारण हम कर्जदार हुए। तो एक बार ऋण मुक्ति माफ़ी नहीं चाहते हम, माफ़ी अपराधी को मिलती है। हमने अपराध नहीं किया है, हमने देश को उत्पादन दिया है, देश को पालने का काम किया है। एक बार हम ऋण मुक्ति चाहते हैं, उसके बाद कभी भी कर्ज ऋण मुक्ति की बात नहीं होगी, उस शर्त पर जबकि आप हमको लागत के आधार पर लाभकारी मूल्य दें। एक, ये दूसरी मांग हमारी। तीसरी मांग हमारी ये है कि फल, दूध और सब्ज़ी को भी समर्थन मूल्य के दायरे में लाया जाए। इसका भी पैदा करने वाला एक बहुत बड़ा वर्ग है। चौथी मांग हमारी ये है कि जो बहुत छोटा किसान है, जो मंडी तक जा ही नहीं पाता है, छः कुंटल, आठ कुंटल, दस कुंटल पैदा करता है, उसके जीवन के लिए, किसान के, मजदूर के जीवन के लिए साठ साल की उम्र में पेंशन दी जाए, आय सुनिश्चित की जाए उसकी, ताकि वो भी अपने बच्चों को पाल सके जीवन। ये हमारी चार मेजर मांगे हैं, जिसमें अकॉर्डिंग टू मेरिट पहली मांग हमारी वही है कि लागत के आधार पर हमको लाभकारी मूल्य दिया जाए। संसार का कोई व्यक्ति उसको अगर लागत का मूल्य नहीं मिलेगा तो कोई बड़े बड़े कारखाने बंद हो जाएँगे। जब आपने पाँच लाख बत्तीस हज़ार करोड़ का कर्जा उद्योगपतियों का माफ़ किया है तो हमारा पूरे भारत के किसानों का तो कुल पाँच लाख है। उद्योग जगत का पैसा आप माफ़ कर सकते हैं, RahulGandhi कह भी रहे। तो किसान का क्यों नहीं? किसान तो बहुत गरीब है।
आपने लागत मूल्य की बात की, नरेंद्र मोदी अक्सर ये कहते आए हैं प्रधानमंत्री कि 2022 तक किसानों की आय दुगनी कर दी जाएगी। अब चूँकि 2022 काफ़ी समय एक पूरा कार्यकाल पूरा हो चुका है एक पाँच वर्ष का, आपको लगता है कि इस विषय इस मुद्दे पर इस कुछ उन्होंने हासिल किया है, कुछ उपलब्धि रही है कि अब दो तीन सालों में अब ये जो लागत है वो दुगनी हो जाएगी, मुनाफा दुगना हो जाएगा किसानों का?
अभी तक प्रधानमंत्री जी ने किसानों के संदर्भ में जो भी घोषणाएँ की हैं वो सबकी सब झूठी हैं, बेईमानी है। 28 निर्णय इस मोदी सरकार ने किसान के विरोध में लिए, 28 निर्णय। तो 28 निर्णय विरोध में लिए हैं, इतने ज़्यादा विरोध में निर्णय लेने वाली कोई सरकार नहीं रही।
आपने कहा कि कमलनाथ सरकार के द्वारा किसानों की जो कर्जमाफी की गई है वो एक अच्छा कदम है किसानों के लिए, लेकिन फिर भी जो एग्जिट पोल नजर आ रहे हैं मध्य प्रदेश के अगर संदर्भ में बात करें, वो हालाँकि कांग्रेस पूरी इसी मुद्दे पर ही उपचुनाव लड़ रही थी कि किसानों की कर्जमाफी हम कर रहे हैं इसलिए हमका इसको लाभ मिलेगा, लेकिन कहीं मिलता हुआ नजर नहीं आ रहा, इसको आप कैसे देखते हैं?
देखिए, पहली बात तो इलेक्शन हमारा विषय नहीं है, ठीक है, परंतु लोकतंत्र में हम रहते हैं, वो लोकतंत्र जिंदा कैसे रहे ये एक वोटर होने के नाते मेरी जवाबदारी। एग्जैक्ट पोल के जो आंकड़े आ रहे हैं, जिनको हम भी देख रहे हैं, आप भी देख रहे हैं, आज से चार दिन पहले या तीन दिन पहले जो आंकड़े आ रहे थे उनमें अचानक इजाफा होना भाजपा के पक्ष में, ये कौन सा चमत्कार? मेरे कुछ मीडिया के राष्ट्रीय स्तर के मित्र हैं, मैंने उनसे पूछा कि भाई कल तक तो तुम इनको आधा बता रहे थे बीजेपी को, आज डबल से ज़्यादा बता रहे हैं, ये क्या कारण है? तो बोले हमको दबाव है ऊपर से, हमारे चैनल हेड का दबाव है और उनको ऊपर से दबाव होगा जहाँ से होगा कि आप बीजेपी का सबसे ज़्यादा फिगर बताइए। इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ ये है कि ईवीएम में 100 परसेंट गड़बड़ी है। ईवीएम वो आंकड़े देने जा रही है, मशीन, इलेक्शन मशीन कर रही है अब तो, कि वो ताकि ये बताए हुए आंकड़े जस्टिफाइड कर सके। देखिए कि मीडिया भी कह रहा था पहले से और इस रिजल्ट आ भी गया, परंतु वही पत्रकार जो 160 और 80 कह रहा था, 180 बीजेपी के, आज वो 400 कह रहा है। एक दिन में ऐसा कौन सा तूफान खड़ा हो गया कि एकदम से मतदान भी समाप्त हो गया, सारी चीज समाप्त हो गई, अब कोई रिएक्शन देने की बात नहीं है, अचानक 400 हो जाए तो मुझे लगता है कि साढ़े चार सौ भी हो सकता है। और अगर साढ़े चार सौ, चार सौ होता है तो इस देश में बहुत बड़ी क्रांति होगी और एक क्रांति की दरकार है। इमरजेंसी बैठक जो राष्ट्रवादी ताकतें हैं देश की, उन्होंने मुझे बुलाया है, 24 तारीख को मैं दिल्ली जा रहा हूं। वो राष्ट्रवादी ताकतें बैठ के विचार करेंगी कि अगर देश में लोकतंत्र नहीं बचेगा और मशीन से चुनाव लड़ा जाएगा तो हम हिंदुस्तान के नकली, नकली लोगों को यहाँ से बाहर करेंगे।
जब से एग्जिट पोल आए हैं तो ये अक्सर कहा जाता है कि अभी तो कांग्रेसी ये कहेंगे तेईस तारीख को कि ईवीएम खराब है। आप भी वही बात कह रहे हैं। लोग मजाकिया अंदाज से इस बात को ले रहे हैं। जब जब भी ईवीएम की बात होती है तो कांग्रेस को एक मजाकिया तौर पर लिया जाता है कि जब भी ये चुनाव हारने लगते हैं तो ऐसा कुछ कहते हैं। तो इस बात, लोकतंत्र की रक्षा कैसे हो और इस बात को कैसे समझाया जाए कि वास्तव में ईवीएम में गड़बड़ी हो सकती है? क्योंकि चुनाव आयोग भी दो चार बार बोल चुका है कि आइए गड़बड़ी करके दिखाइए और ऐसा कुछ किसी ने कर नहीं पाया अभी तक।
देखिए, आप पार्टी के विधायक ने दिल्ली विधानसभा में डेमो किया, मशीन दिखाई उसने कि इस प्रकार से ये हाईटेक होता है। सूजा लंदन में प्रेस कॉन्फ्रेंस लेते हैं, बड़े पत्रकार हैं, और उन्होंने सभी पार्टियों के नेताओं को बुलाया था, केवल कांग्रेस के सिब्बल गए थे, कपिल सिब्बल जी गए थे। उन्होंने कहा कि लो फ्रिक्वेंसी पर मशीन का यदि ईवीएम का आपके पास नंबर है तो इसके आंकड़े बदले जा सकते हैं बहुत आराम से, ये उन्होंने कहा। अब फिर मैं एक क्वेश्चन आपसे पूछता हूं सामान्य भेदभाव में कि दुनिया का कोई भी देश इस मशीन को इस्तेमाल नहीं करता। देखो, हम किसान आदमी, हम ज़्यादा बुद्धि लगाते नहीं हैं, मशीन के टेक्निकल आंकड़े को हम समझते भी नहीं, उनना समझना चाहते। हम ये चाहते हैं कि दुनिया का कोई भी देश इस मशीन को डिस्कॉर्ड करता है। सबसे बड़ा देश अमेरिका, जर्मनी, जापान। जापान इसकी चिप बनाता है इस मशीन की, असेंबली अहमदाबाद में होती है, वह भी इस मशीन को इस्तेमाल नहीं करता। केवल पूरी दुनिया में एक बहुत कमजोर देश है वो आओ साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका इसको इस्तेमाल करता है। जब पूरे देश इस्तेमाल नहीं करते तो हम इसको क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं? ये एक प्रश्न सोचने लायक हम जैसे नॉन टेक्निकल लोगों के लिए आता है कि जब देश इसका विरोध करता है, कांग्रेस विरोध कर रही है, अठारह दलों ने जान के आयोग को कहा यूपी चुनाव के बाद कि मशीन को बदलिए आप और पेपर पे आइए, पर आयोग नहीं माना। अब मैं आपको बताऊं कि आयोग की पोल में खोलता हूं। आयोग देखिए, हम लोग एक सामान्य भाव से ये कि हमको मोदी जी ने पिछली बार कहा था कि हम लागत के आधार पर डेढ़ गुना लाभकारी मूल्य देंगे। सुप्रीम कोर्ट गए, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि साहब वो तो उन्होंने लिख के तो दिया नहीं एफिडेविट। तो हमने कहा कि साहब ये कानून के दायरे में कैसे लाया जाए घोषणा पत्र। इस देश की जनता के साथ सत्तर साल से पार्टियां ठगी कर रही हैं। हम दो करोड़ लोगों को रोजगार देंगे, हम आपके खाते में पंद्रह लाख डाल देंगे। तो हम आयोग के पास जाके एक लेटर ले गए और आठ किसान भारत के जो बड़े बड़े किसान नेता हैं, उनने हमको समय दिया आयोग ने, और जाके कहा कि सभी पार्टियों के घोषणा पत्रों को कानूनी दायरे में लाया जाए, इनकी लफाजी बंद की जाए, ताकि चुनाव जीतने के बाद में ये हमारी मांग पूरी कर सके, बाध्य हों। और अगर ये नहीं करते हैं और टाइम बाउंड प्रोग्राम दें कि हम पहले तीन महीने में कर्जा मुक्त करेंगे, अगले तीन महीने में रोजगार देंगे, ऐसा शेड्यूल दें। सुप्रीम कोर्ट ने गाइडलाइन दी है कि जो आप घोषणाएं करते हैं वो राशि कहाँ से लाओगे, ये गाइडलाइन दे दी सुप्रीम कोर्ट ने। परंतु अब ये पूरा दायरे में लाया जाए, ये कैसे होगा? तो उन्होंने कहा कि आप फिर सुप्रीम कोर्ट चले जाइए। सुप्रीम कोर्ट लिख देगा तो हम इसको कानूनी दायरे में ले आएँगे, कड़ा कानून बना देंगे कि जो पार्टी घोषणा करेगी पूरा नहीं करती है तो पार्टी प्रतिबंधित कर दी जाएगी, नेताओं को चुनाव लड़ने से आयोग घोषित कर दिया जाएगा। उसी दौरान हमसे जब आयोग ने बात बोली, ये समझ के बोली कि ये तो नॉन पॉलिटिकल आदमी है, इनको कोई पार्टी से मतलब नहीं है, तो आ, कमिश्नर ये कहता है कि मोदी बहुत अच्छे आदमी। हम आश्चर्यचकित थे कि कमिश्नर आदमी हमको ये कह रहा है कि मोदी बहुत अच्छे आदमी है, अभी तक देश में ऐसा प्रधानमंत्री नहीं आया है, आप लोग को उनको सपोर्ट करना चाहिए और आप हमसे पहले नहीं मिले ना हम आपकी सारी मांगें पूरी करवा देते। ये अगर कमिश्नर कहेगा तो निष्पक्ष चुनाव कैसे होंगे?
आपने एक बात कही कि अगर 400 सीटें आती हैं बीजेपी की, आप राष्ट्रवादी तमाम लोग संगठन जो है मिलकर कोई आंदोलन करें, इस विषय पर चिंतन करेंगे, पर यह कैसे निश्चित हो कि हो सकता है बीजेपी की 400 सीटें आ रही हों या 350 सीटें आ रही हों, सच में ऐसा हो कैसा, इसका मतलब कैसे आप लोग कैटेगराइज मतलब इस सोचेंगे कि ये गलत हुआ है यहाँ पर?
देखिए, अभी विपक्ष इतना भी कमजोर नहीं है कि इसकी एक भी सीट ना आए, और बीजेपी इतनी ताकत भी, भी नहीं है कि पूरी पाँच सौ तैंतालीस में से साढ़े चार सौ ले जाए, पौने पाँच सौ ले जाए। एक सामान गणित है। फिर बाजार भी गर्म है मशीन का, फिर कई जगह से मशीन लेके ट्रक गए हैं मशीन को चेंज करने के लिए, उन ट्रकों को भगाया गया है, वो भी रिपोर्ट आ रही है पूरे देश से। कई जगह मशीन की बटन दबाई है तो फूल का बटन निकल रहा है, पर्ची निकल रही है, दवाई कोई और की है, ये भी शिकायत आ रही है। केजरीवाल कहता है कि हर बार बटन दबाने से फूल की क्यों निकलती है, झाड़ू की क्यों नहीं निकलती कभी? ये भी विषय सोचने का है कि जिस देश में जहां भी बटन दबाने से कोई पर्ची निकली है तो वो फूल की क्यों निकलती है, अन्य दल की क्यों नहीं निकलती? तो ऐसे सर्कमस्टांसेस एविडेंसेस हैं जो इस बात का संकेत कर रहे हैं कि मशीन का मैनेजमेंट तगड़ा है और 2014 में भी मशीन को मैनेज किया गया था। इसकी सूजा ने पुष्टि की है लंदन में प्रेस कॉन्फ्रेंस में। तो ये अगर आती है, ये हमारी संभावना है। अगर ऐसा होता है तो पूरे देश के क्रांतिकारी, राष्ट्रवादी, लोकतंत्र की रक्षा करने वाले आप जैसे, मेरे जैसे लोग, इस महालोक नायक जयप्रकाश की संपूर्ण क्रांति जो हुई थी एक बार, संपूर्ण क्रांति पार्ट टू का आगाज पूरे देश में होगा।
तो ये थे हमारे साथ किसान, राष्ट्रीय किसान नेता कक्का जी, जिन्होंने किसानों की समस्या पर बात की, सरकारों पर बात की, सरकारों द्वारा किसानों के अधिकार में किए जाने वाले कार्यों पर बात की और सबसे बड़ी बात ये रही कि लोकतंत्र की हत्या हो रही, मशीन मैनेजिंग की बात की जो लोकतंत्र के विषय पर सही नहीं है। अब देखना है कि किस तरह के तेईस मई को परिणाम आते हैं और जिस हिसाब से अभी हमारी बात हो रही थी कि अगर साढ़े तीन सौ, चार सौ सीटें आती हैं तो राष्ट्रवादी ताकतें एक होकर इस विषय पर चिंतन करेंगी, आंदोलन करेंगी, उसका क्या होता है। इसी तरह की तमाम खबरों के लिए बने रहें Good Morning TV के साथ। धन्यवाद।